हेलो एवरीवन, मैं हूं संदीप और आप देख रहे हैं Defacto classes। प्यारे बच्चों, प्रीवियस क्लासेस में हम exercise 3.11 के बेसिक कंसेप्ट कर चुके थे। आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं exercise 3.11। तो प्यारे बच्चों, जो इस एक्सरसाइज को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, यानी कि जिन्होंने जो प्रीवियस वीडियोज़ है वो नहीं देखी, प्लीज़ वो पहले इसका इंट्रोडक्शन देखिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको लिंक दिया गया है और यहाँ जो आपको आई बटन दिखाई दे रहा है वहाँ से भी आप उस वीडियो तक पहुँच सकते हैं। यानी कि जब तक आपका बेसिक क्लियर नहीं होगा आपको एक्सरसाइज समझ में नहीं आएगी। तो exercise 3.11 स्टार्ट करते हैं। जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है प्यारे बच्चों, in any triangle A B C, किसी भी ट्रायंगल ए बी सी के अंदर if A equal to two, B equal to three और angle B equal to ninety हो, हमें शो करना है कि sine A equal to two by three होगा। तो उसके बाद देखिए प्यारे बच्चों, solution में आप लिखोगे by sine formula, by sine formula, यानी कि साइन फॉर्मूले की हेल्प से आप क्या लिख सकते हैं, ए बाय में साइन ए इक्वल टू होगा बी डिवाइड में साइन बी के। तो प्यारे बच्चों, जो भी वैल्यू गिवन है वो पुट कर देते हैं। ए की वैल्यू क्या है, two upon sine A, sine A angle हमें गिवन नहीं है तो उसकी तो वैल्यू ही हमें शो करनी है, तो as it is equal to B की वैल्यू है थ्री और साइन बी, साइन बी की वैल्यू क्या है 90 डिग्री, यहाँ पे गिवन है। तो यहाँ से देखिए प्यारे बच्चों, नेक्स्ट स्टेप में आगे लिखता हूँ, this implies two by sine A equal to three by sine ninety. तो two upon sine A equal to three upon sine ninety की वैल्यू क्या होती है वन, क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ से साइन ए की वैल्यू क्या आई थ्री बाय, सॉरी यहाँ थ्री मल्टीप्लाई में टू, तो वैल्यू क्या हो जाएगी टू बाय थ्री। तो इस तरीके से प्यारे बच्चों आप साइन ए की वैल्यू निकाल सकते हो फर्स्ट पार्ट में, बिल्कुल इजी सा है। उसके बाद सेकंड पार्ट पे आइए, ए बी सी हमें गिवन है, शो करना है कि कोस ए की वैल्यू क्या होगी सेवन बाय एट। तो यहाँ से देखिए बाय cosine formula, यानी कि कोसाइन फॉर्मूले की हेल्प से आप क्या लिख सकते हैं कि जो कोस ए है वो किसके इक्वल होगा, B square plus C square minus A square upon two B C. ये प्रीवियस क्लास में जब बेसिक कंसेप्ट करवाए जा रहे थे तब आपको करवाया गया था। तो बस वैल्यू पुट कर दीजिए, बी की वैल्यू थ्री है तो थ्री का स्क्वायर नाइन प्लस सी की वैल्यू फोर है तो स्क्वायर सिक्सटीन माइनस में ए का स्क्वायर यानी कि टू का स्क्वायर कितना हो गया फोर अपॉन टू इंटू में बी की वैल्यू थ्री इंटू में और सी की वैल्यू है फोर। तो यहाँ से देखिए सिक्सटीन और nine twenty five minus four twenty one हो गया प्यारे बच्चों, टू थ्री जा सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर। तो ये किसकी वैल्यू आई कोस ए की, कैंसिल करोगे थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर। तो कोस ए की वैल्यू क्या आई, सेवन बाय एट। तो इस तरीके से आप सेकंड पार्ट सोल्व करोगे। अब थर्ड पे आइए। थर्ड में है angle A equal to thirty degree, B ratio C, B C क्या है साइड्स, बी कौन सी साइड है, एंगल बी के अपोजिट वाली साइड, जो सी है वो कौन सी साइड की लेंथ है, एंगल सी के जो अपोजिट है। दोनों का रेशो गिवन है, शो करना है कि बी एंगल 90 डिग्री होगा। तो इनको एज्यूम कर लेते हैं प्यारे बच्चों, solution में लिखेंगे let B is equal to two K and C is equal to under root three K. अब के इनकी मल्टीप्लाई में क्यों लिखा, where K is any real number, इस तरीके से लिख सकते हैं ना, छोटे क्लासों में भी लिखते आई हैं। तो ए बी और सी की जगह क्या लिख लिया, टू के और अंडर रूट थ्री के। अब बी सी गिवन है प्यारे बच्चों, क्या गिवन है, बी और सी, बी और सी, एंगल ए गिवन है, क्या गिवन है, एंगल ए। तो यहाँ से अगर मैं कोस ए की वैल्यू निकालना चाहूँ, यानी कि बाय कोस फार्मूला या cosine formula आप लिखें, बाय cosine formula जो कोस ए है वो किसके इक्वल होता है प्यारे बच्चों, B square plus C square और minus A square upon two B C, जो अभी वहाँ भी हमने यूज किया था। तो ए की वैल्यू तो एंगल यानी कि थर्टी डिग्री है, तो ये हो गया कोस थर्टी डिग्री। उसके बाद बी की वैल्यू देखिए प्यारे बच्चों, टू के है, टू के का होल स्क्वायर होगा तो कितना हो जाएगा, फोर के स्क्वायर प्लस सी का होल स्क्वायर, रूट थ्री का स्क्वायर करोगे तो कितना हो गया, थ्री स्क्वायर। अब ए स्क्वायर का हमें नहीं पता तो एज इट इज लिख लेते हैं भाई। उसके बाद two into B C, B C को यानी कि यहाँ से देखिए टू से मल्टीप्लाई करोगे, two into two K, two into two four root three, ये क्या हो गया फोर रूट थ्री, और के इंटू के कितना हो गया के स्क्वायर। ठीक है, अब देखिए कोस थर्टी की वैल्यू क्या होती है प्यारे बच्चों, under root three by two. Cos thirty की जगह आप क्या लिख सकते हैं, under root three by two equal to four और three seven K square minus A square upon four under root three K square. तो यहाँ से डेनोमिनेटर को मल्टीप्लाई में लेके आएंगे, वैल्यू होगी अंडर रूट थ्री डिवाइड में टू इंटू में four under root three into K square equal to होगा seven K square minus A square. अब यहाँ से देखिए टू टू जा फोर, टू अंडर रूट थ्री और अंडर रूट थ्री, टू और इंटू में थ्री कितना हो गया, आगे लिख देता हूँ मैं इसको सिक्स के स्क्वायर, यहाँ से कितना हुआ six K square equal to है seven K square minus A square. Seven K square को माइनस करोगे तो minus K square equal to minus का ए स्क्वायर, नेगेटिव से negative cancel, taking under root both both side, तो यहाँ से के की वैल्यू क्या आई ए। तो अब के की वैल्यू ए के इक्वल आ चुकी है प्यारे बच्चों। दिस मीन्स यहाँ से बी की वैल्यू क्या होगी, this means B is equal to, B is equal to क्या था, टू के, तो टू ए हो गया। सी इज इक्वल टू कितना था, अंडर रूट थ्री के, तो अंडर रूट थ्री ए हो गया। बी सी की वैल्यू निकल चुकी है, हमें एंगल बी को 90 डिग्री प्रूव करना है। तो आगे जो नेक्स्ट स्टेप है वो आप लिखोगे by sine formula, by sine formula. अब साइन फॉर्मूले से देखिए प्यारे बच्चों, बी सी की वैल्यू गिवन है, तो मैं ये लिख सकता हूँ B upon sine B is equal to, अब यहाँ देखिए ए की वैल्यू गिवन है, अगर यहाँ सी की वैल्यू गिवन होती तो हम सी लिख लेते, यानी कि ए अपॉन क्या लिख सकता हूँ मैं, ए अपॉन साइन ए, ये वही तो है, A upon sine A equal to B upon sine B. तो वैल्यू पुट कर दीजिए, बी की वैल्यू क्या है, two A upon sine B is equal to A upon sine A, A angle की वैल्यू कितनी है थर्टी, और साइन थर्टी की वैल्यू क्या होती है वन बाय टू। तो उसके बाद यहाँ आगे लिख देते हैं two A upon sine B equal to one by two है तो टू ऊपर चला जाएगा, इक्वल टू कितना हो गया टू ए। तो ये टू ए मल्टीप्लाई में नीचे डिवाइड में जाएगा, तो साइन बी की वैल्यू यहाँ से क्या हुई वन, और वन को मैं क्या लिख सकता हूँ sine B equal to sine ninety degree, hence angle B किसके इक्वल हो गया नाइन्टी डिग्री के। यही आपको है प्रूव करना था। तो इस तरीके से आप जो पार्ट थर्ड है वो कंप्लीट करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए प्यारे बच्चों, जो एक्सरसाइज के आगे वाले क्वेश्चन है उनको सोल्व करने के लिए एक चीज़ का आप हमेशा ध्यान रखें, मैं इसको अलग से लिख ही देता हूँ यहाँ पे ताकि हर एक क्वेश्चन में आपको ध्यान रहे। अगर कोई भी ट्रायंगल है ए बी सी, यानी कि in any triangle A B C, यानी कि किसी भी ट्रायंगल ए बी सी के अंदर जो angle A plus angle B plus angle C है, तीनों का सम कितना होता है वन एटी। तो यहाँ से हम निकालते हैं angle A plus angle B equal to one eighty degree minus C, इस तरीके से निकाल सकते हैं। अब दोनों के डिवाइड में आप कर दो टू, तो यहाँ से वैल्यू क्या आई angle A plus angle B by two equal to one eighty by two, यानी कि ninety degree minus C by two. आप ऐसा भी लिख सकते हैं, एक रिजल्ट तो ये हुआ। आप ये भी लिख सकते हैं कि angle B plus angle C divide में टू इक्वल टू क्या होगा ninety degree minus A by two भी होगा। या फिर आप ये लिख सकते हैं कि angle A plus angle C by two equal to क्या होगा ninety degree minus B by two. यानी कि इन तीनों रिजल्ट का आपने ध्यान रखना है, याद रखना है इनको, क्योंकि एक्सरसाइज में यूज़ होने वाले हैं। जो फर्स्ट रिजल्ट था वो ये था इस तरीके से, सेकंड रिजल्ट ये है और ये है आपका नीचे थर्ड रिजल्ट, यानी कि ये एंगल्स क्या होते हैं इक्वल, आप निकाल के दे सकते हैं। अब यहाँ हमने ए प्लस बी को लेफ्ट साइड रखा और सी को उस साइड लेके गए तो पहले वाला रिजल्ट बना। अब अगर ए को उस साइड लेके जाते तो दूसरा रिजल्ट बनता, अगर बी को उस साइड लेके जाते तो क्या बनता, यानी कि ये वाला रिजल्ट बनता। तो यहाँ से ये दो है एंगल हैं, ये जो सी है और ए बी है, ये तीनों क्या है एंगल्स है। तो इन तीनों रिजल्ट्स का आप ध्यान रखें। अब यहाँ से देखिए इस क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए हम b plus c upon a की वैल्यू लेके चलते हैं। अब ये ऐसा क्यों, वो मैं आपको बताता हूँ। तो पहले एक बार sine formula देख लीजिए। By sine formula, by sine formula, sine formula की हेल्प से आप क्या लिख सकते हैं, A upon sine A equal to B upon sine B equal to C upon sine C. ठीक है, ये क्या होते हैं, रेशो इक्वल होते हैं। लेट सपोज ये यहाँ किसी के के इक्वल है, के की वैल्यू कोई भी रियल नंबर हो सकती है, इस तरीके से प्यारे बच्चों। तो यहाँ से जो ए की वैल्यू आएगी वो क्या आएगी, ए की वैल्यू क्या आई, के इंटू साइन ए, यानी कि मल्टीप्लाई हो गया। बी की वैल्यू क्या आई, के इंटू साइन बी, और सी की वैल्यू क्या आई, के इंटू साइन सी, इस तरीके से। अब हम वैल्यू निकालते हैं बी प्लस सी और डिवाइड में ए की वैल्यू, यानी कि यहाँ से देखिए b plus c by two, then इसकी वैल्यू क्या होगी। अब b को क्या लिखा जा सकता है, के साइन बी प्लस सी को के साइन सी अपॉन एक, ये क्या है, ए है, क्या है अपॉन में ए, ए को लिखा जा सकता है के साइन ए, के साइन ए। तो यहाँ से देखिए के तो दोनों जगह से ऊपर से कॉमन और नीचे वाले के से कैंसिल हो गया। यहाँ से वैल्यू क्या बची, sine B plus sine C upon sine A, इस तरीके से। इतनी बात समझ में आई, के को आपने कॉमन लिया और कैंसिल कर दिया ऊपर नीचे से। तो sine B plus sine C ये किसके इक्वल होता है, sine B plus sine C two sine B plus C upon two cos B minus C upon two upon है सा, ये साइन ए को मैं क्या लिख सकता हूँ, two sine A by two cos A by two, यानी कि हाफ एंगल फॉर्मूला लगा दिए, ध्यान रखें। तो यहाँ से टू से हुआ टू कैंसिल, समझ में आया। अब यहाँ से देखिए प्यारे बच्चों, यहाँ से कोस, ये जो sine B plus C divide में टू है और नीचे है साइन ए बाई टू, इस ए बाई टू की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, यहाँ ध्यान से देखिए, ए बाई टू या फिर ये B plus C by two की जगह क्या लिखा जा सकता है, ये जो बी प्लस सी डिवाइड में टू एंगल है इसकी जगह क्या मैं लिख सकता हूँ, ninety minus A by two, क्या लिखेंगे, ninety minus A by two. तो यहाँ से देखिए यहाँ से वैल्यू आएगी sine B plus C by two की जगह लिखा 90 degree minus A by two into में cos B minus C upon two upon हो गया sine A by two into में कोस ए बाई टू। अब आगे देखिए साइन 90 माइनस थीटा किसके इक्वल होता है, कोस थीटा के, cos A by two cos B minus C upon two, नीचे है साइन। अब देखिए साइन ए बाई टू की जगह आप क्या लिख सकते हो, साइन ए बाई टू की जगह यानी कि इसको आप लिख सकते हो cos 90 degree minus B plus C by two, B plus, या फिर इस तरीके से लिखें कि ये जो साइन ए बाई टू है, साइन ए बाई टू, अब वैल्यू देखिए ये किसके इक्वल चल रही है, यानी कि B plus C upon A के इक्वल चल रही है, यानी कि ए की तो मल्टीप्लाई किसके साथ होनी है, ए की multiply cos B minus C by two, वो तो एज इट इज आपको दिख रहा है, लेकिन बी प्लस सी की मल्टीप्लाई होनी है cos B plus C divide में टू। चलो एक बार पहले एज इट इज लिख लेते हैं, sine A by two cos A by two, उसके बाद जो स्टेटमेंट के हिसाब से इसको चेंज करेंगे, यानी कि कोस ए बाई टू से cos A by two cancel हुआ। अब देखिए ए की तो मल्टीप्लाई वहाँ हो गई, अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, ए की मल्टीप्लाई किसके साथ हुई, A into cos B minus C upon two equal to B plus C की मल्टीप्लाई किसके साथ हुई, बी प्लस सी, या आप ऐसे ब्रैकेट में लिखें, उसकी मल्टीप्लाई हो गया साइन ए बाई टू के साथ, साइन ए बाई टू के साथ। अब साइन ए बाई टू है, साइन ए बाई टू को क्या लिखा जा सकता है प्यारे बच्चों, ध्यान से देखिए यहाँ पे ए बाई टू को जब ए बाई टू की आप वैल्यू निकालोगे तो ये माइनस का हो जाएगा नाइन्टी, हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, यानी कि 90 minus B plus C by two किसके इक्वल होगा, ए बाई टू। तो ए बाई टू को मैं यहाँ क्या लिख सकता हूँ, 90 डिग्री माइनस में B plus C upon two. अब ध्यान से देख लीजिए सेकंड रिजल्ट से ये वैल्यू आ रही है कि नहीं आ रही। अब साइन 90 माइनस में B plus C by two, sine 90 minus theta किसके इक्वल होता है, कोस थीटा के, तो इसको हम क्या लिख देंगे, cos B plus C upon two. अब ध्यान से देखिए यही रिजल्ट आपको क्या करना था, प्रूव करना था अभी। तो जो भी हमें रिजल्ट प्रूव करना है हम उसके अकॉर्डिंग चलते हैं कि हमें क्या चाहिए। अब ये नहीं कि कुछ भी आप प्रूव करते जा रहे हैं, रिजल्ट में कुछ और पूछा है, लास्ट में आपने कुछ और निकाल दिया, यानी कि स्टेटमेंट पे फोकस करना होता है कि आपने क्या निकालना है। इसी वजह से मैंने क्या लिया कि बी प्लस सी डिवाइड में ए की वैल्यू निकाली। अब देखिए जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, B minus C upon A.
B minus C upon A, इसकी वैल्यू चाहिए, तो इसको अलग करके लिख लेते हैं इस तरीके से। अब इसकी वैल्यू चाहिए तो यहाँ से देखिए b minus C upon A, इसकी वैल्यू क्या होगी, बाय sine formula ये इतना हम कर चुके हैं, एज इट इज आप इस थर्ड क्वेश्चन में लिखोगे। B की वैल्यू क्या है, k sine B minus C की value k sine C upon A की वैल्यू के साइन ए। अब वही चीज़ के ऊपर से कॉमन आया, कैंसिल हो गया, तो इसकी वैल्यू क्या हुई, sine B minus sine C upon sine A. तो साइन बी माइनस सी को sine B minus sine C, तो ये किसके इक्वल हो गया, two cos B plus C upon two और sine B minus C upon two upon sine A है, साइन ए को क्या लिखेंगे, two sine A by two और कोस ए बाई टू। यहाँ वैल्यू क्या चल रही है, B minus C upon A. अब देखिए ए को इस साइड मल्टीप्लाई में लिख सकते हैं, ए के साथ तो चाहिए हमने sine B minus C upon two, A ये चाहिए, यानी कि इसको तो हमने चेंज नहीं करना है, तो एज इट इज रखना है, तो टू से टू हुआ कैंसिल। अब इसके साथ चाहिए cos A by two, B minus C के साथ, तो कोस ए बाई टू, यानी कि कहीं ना कहीं हमें इन दोनों को कैंसिल करना है, ये ध्यान रखें। तो इसके बाद देखिए प्यारे बच्चों, b minus C upon A equal to cos B plus C divide में टू को क्या लिख सकता हूँ, बी प्लस सी डिवाइड में टू किसके इक्वल है, ninety minus A by two के। तो यहाँ से हमने लिखा cos ninety degree minus A by two, इसको इंटू में है sine B minus C upon two, divide में है साइन ए बाई टू और कोस ए बाई टू। अब प्यारे बच्चों ये देखिए साइन नाइन्टी माइनस थीटा क्या होता है, ओ sorry cos ninety minus theta, तो साइन थीटा यानी कि क्या हो गया साइन ए बाई टू और नीचे भी साइन ए बाई टू है, तो ये तो हुए कैंसिल। अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, कोस ए बाई टू की किसके साथ मल्टीप्लाई होगी, बी माइनस सी के साथ कोस ए बाई टू। यहाँ आप ब्रैकेट, चलो इस तरीके से अगर ब्रैकेट लगाना चाहे तो वो लगा सकते हैं। बी माइनस सी की मल्टीप्लाई हुई कोस ए बाई टू के साथ इक्वल टू ए की मल्टीप्लाई किसके साथ होगी, A sine B minus C upon two, यानी कि क्रॉस मल्टीप्लाई हमने कर दी। तो ए यहाँ मल्टीप्लाई में था, नीचे आएगा डिवाइड में, तो इसको मैं ये लिख सकता हूँ B minus C upon A into cos A by two equal to sine B minus C upon two. तो ये था हमारा रिक्वायर्ड रिजल्ट जो क्वेश्चन नंबर थ्री के अंदर आपसे पूछा गया था। तो प्यारे बच्चों हम रिजल्ट के हिसाब से चलते हैं, ये नहीं कि हमने कोई भी फॉर्मूला अप्लाई कर दिया और वो सही हो गया। हो सकता है कि फॉर्मूला सही हो लेकिन क्वेश्चन की जो डायरेक्शन है वो गलत जा सकती है, यानी कि जो आपसे पूछा जाए वो तो आप निकाल ही नहीं रहे, कुछ और ही आप बता रहे हैं। आप अपनी जगह सही है लेकिन जो पूछ रहे हैं वो तो नहीं बता रहे, इस तरीके से। तो इन पे आप ध्यान रखें कि कौन से क्वेश्चन में आपने कौन सा रूल अप्लाई करना है, और ये तो हर एक क्वेश्चन में अप्लाई होंगे कि b plus c divide by two को 90 माइनस ए बाई टू लिख सकते हैं इस तरीके से। तो इन पे आप फोकस करें कि ये कहाँ से आया, क्यों आया। ये हम टेंथ क्लास में भी सीख चुके हैं। टेंथ क्लास में जो Trigonometry का चैप्टर था वहाँ एक दो क्वेश्चन में इस टाइप का जो स्टेटमेंट है वो यूज हुई थी। उसके बाद देखिए प्यारे बच्चों, जो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, वो क्या कहता है कि sine B minus C upon sine B plus C equal to होगा B square minus C square upon A square. तो अब देखिए जो ये एक रिजल्ट है वो हर जगह यूज हो रहा है, यानी कि बाय sine formula पिछले क्वेश्चन में भी लिखा था। साइन फॉर्मूले से हम क्या लिख सकते हैं, A upon sine A, B upon sine B और इसी तरीके से सी अपॉन साइन सी। ये sine formula होता है, इक्वल टू के मान लेते हैं और के की वैल्यू क्या है, कोई भी रियल नंबर हो सकती है। तो यहाँ से देखिए प्यारे बच्चों, जो ए की वैल्यू आई वो क्या आएगी, के साइन ए, और जो बी की वैल्यू आई वो क्या आई, के साइन बी, और जो सी की वैल्यू आई वो आई के साइन सी, इस तरीके से। तो ये तो लगभग हर एक क्वेश्चन में अप्लाई होगा। तो यहाँ से देखिए B square minus C square upon A square, यानी कि राइट हैंड साइड की वैल्यू लेके चलते हैं। राइट हैंड साइड में B square minus C square upon A square, तो बी का स्क्वायर, बी का स्क्वायर यानी कि के स्क्वायर साइन स्क्वायर बी हो गया, माइनस सी का स्क्वायर, सी की वैल्यू है के स्क्वायर साइन स्क्वायर सी हो गया, अपॉन ए का स्क्वायर, ए की वैल्यू है के स्क्वायर और साइन स्क्वायर ए हो गया प्यारे बच्चों। तो देखिए के स्क्वायर हर जगह से क्या दिखाई दे रहा है, कॉमन, तो कैंसिल, यहाँ से वैल्यू क्या बचेगी, sine square B minus sine square C upon sine square A. तो यहाँ से देखिए प्यारे बच्चों, sine square A minus sine square B किसके फोर इक्वल होता है, ये आइडेंटिटी पढ़ी थी आपने, यानी कि मैं यहाँ से लिख सकता हूँ कि जो sine square B minus sine square C है वो होगा sine B plus C into में साइन बी माइनस सी के इक्वल होगा। ये हम प्रीवियस क्लास में पढ़ चुके हैं। अपॉन साइन स्क्वायर ए है तो साइन स्क्वायर, साइन स्क्वायर यानी कि साइन थीटा को मैं क्या लिख सकता हूँ, साइन 180 माइनस थीटा, तो ए को मैं क्या लिख सकता हूँ, 180 degree minus B plus C, इस तरीके से, यानी कि 180 माइनस बी प्लस सी। वो कहाँ से आया देखिए, A plus B plus C 180 था, तो इस ए की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, 180 माइनस में बी प्लस सी हो जाएगा ना। तो यहाँ से हमने लिखा कि 180 डिग्री माइनस में बी प्लस सी। तो उसके बाद देखिए प्यारे बच्चों, यहाँ है B square minus C square upon A square, तो sine B plus C इंटू में साइन बी माइनस सी, और साइन 180 माइनस थीटा किसके इक्वल होता है, साइन थीटा ही, क्योंकि सेकंड क्वाड्रेंट में चला गया, सेकंड में साइन क्या होता है, पॉजिटिव होता है, तो ये साइन स्क्वायर है, तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, साइन बी प्लस सी हो गया और साइन बी प्लस सी हो गया, यानी कि टू टाइम्स मल्टीप्लाई में लिख सकते हैं क्योंकि स्क्वायर है, क्योंकि साइन 180 माइनस थीटा तो क्या हो जाएगा साइन बी प्लस सी, और स्क्वायर है तो हमने दो बार लिख लिया, तो एक स्क्वायर ये कैंसिल हो गया साइन बी प्लस सी से, वैल्यू क्या बची sine B minus C upon sine B plus C, यही हमारी क्या थी लेफ्ट हैंड साइड। हेंस यहाँ से हम लिख सकते हैं लेफ्ट हैंड साइड होगी equal to right hand side के, इन दोनों को हमने इक्वल प्रूव कर दिया। तो उसके बाद देखिए प्यारे बच्चों जो नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, मैं इसको थोड़ा रफ कर देता हूँ, ये इसके साइड आ गया। तो यहाँ से देखिए, चलो ये सी की वैल्यू तो क्या थी के साइन सी, इन्हीं का यूज़ होगा। उसके बाद देखिए यहाँ राइट हैंड साइड लेके चलते हैं अभी, राइट हैंड साइड में क्या है A minus B upon A plus B. अब ए की वैल्यू क्या आई थी के साइन ए, ए की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ के साइन ए माइनस बी की जगह के sine B upon के साइन ए और प्लस के साइन बी, ऐसा लिखा जा सकता है। तो के ऊपर से भी कॉमन नीचे से भी कॉमन, के तो हुआ कैंसिल, वैल्यू क्या बची sine A minus sine B upon sine A plus sine B. तो sine A minus sine B किसके इक्वल होता है two cos A plus B upon two और sine A minus B upon two, और प्लस वाले फॉर्मूले में क्या होता है two sine A plus B upon में टू और cos A minus B upon में टू। तो टू से हुआ टू कैंसिल, यहाँ से देखिए कोस बाय साइन एंगल है A plus B by two, तो कोस बाय साइन को मैं क्या लिख सकता हूँ टेंजेंट ए माइनस बी और sorry A plus B upon two into में sine by cos, sine by cos ये क्या हो गया टेंजेंट, तो ये भी किसके इक्वल हुआ tangent A minus B upon two. ठीक है, अब देखिए tangent A plus B by two को मैं क्या लिख सकता हूँ कोट, यानी कि कोट में चेंज करोगे तो ये क्या हो जाएगा one upon cot A plus B by two. ठीक है, क्या हो गया cot A plus B by, oh sorry ये तो मिस्टेक कर दी भाई हमने, जो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, यहाँ टेंजेंट नहीं भाई, ये ऑलरेडी कोट ही हो रहा है। ध्यान से देखिए, कोस बाय साइन क्या हुआ, कोट, और साइन बाय कोस टेन, ये सही हो गया, यानी कि दोनों एक जैसे। मैं भी सोच रहा था कि कैसे आए। तो अब देखिए कोट में आ वैल्यू आ गई है, कोट वाले को क्या लिख सकता हूँ मैं, one upon tangent A plus B upon two, और यहाँ से कितना है tangent A minus B by two. तो यहाँ से देखिए A minus B upon A plus B की वैल्यू किसके इक्वल आई, tangent A minus B upon two divide में यहाँ पे भी क्या है टेंजेंट, लेकिन किस में है प्लस में, A plus B upon two. ध्यान से देखिए यही थी कि हमारी जो लेफ्ट हैंड साइड थी। तो इस तरीके से आप क्वेश्चन नंबर फिफ्थ को सोल्व करेंगे। ये बिल्कुल इजी से है, एक ही कंसेप्ट है, बस इनको ध्यान में रखें, या फिर ये जो sine formula है इसको आप हर टाइम ध्यान रखें, तो हाँ हमारे जो हर एक क्वेश्चन है वो इसी के हेल्प से सोल्व हो गए। यानी कि ये जो sine formula है, sine formula और ये जो यहाँ बॉक्स बना के लिखा है, इन्हीं के हेल्प से हम पूरे एक्सरसाइज को करेंगे। तो इस तरीके से, और मिस्टेक्स का भी ध्यान रखें, कई बार हो जाती है जल्दबाजी में, दोनों को क्या लिख दिया था, टेंजेंट लिख दिया था। तो इस तरीके से आप क्वेश्चन नंबर फोर्थ और फिफ्थ को सोल्व करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए प्यारे बच्चों, क्वेश्चन नंबर सिक्स है। सिक्स में हमें प्रूव करना है ए इंटू में sine B minus C plus B into में sine C minus A plus C into sine A minus B equal to zero होगा। तो यहाँ से लेफ्ट हैंड साइड लेके चलते हैं प्यारे बच्चों। लेफ्ट हैंड साइड में है A sine B minus C. अभी एक सिर्फ फर्स्ट टर्म को सोल्व करेंगे, यानी कि जो फर्स्ट टर्म है, फर्स्ट टर्म क्या है, A sine B minus C है। अब बाय साइन फॉर्मूले से ए को क्या लिखा जा सकता है, के साइन ए, ठीक है, के इंटू में साइन ए, ये मैं बार बार आपको रिपीट करवा चुका हूँ। इंटू में है साइन बी माइनस सी। अब उसके बाद देखिए के साइन ए को मैं क्या लिख सकता हूँ, 180, यानी कि इस तरीके से लिखोगे साइन 180 माइनस थीटा, और थीटा की वैल्यू क्या है बी प्लस सी, ऐसा मैं लिख सकता हूँ कि नहीं। यहाँ से ध्यान से देखें, साइन 180 माइनस थीटा किसके इक्वल होता है, यही होता है, यानी कि ए की वैल्यू हमने क्या निकाली 180 में से बी प्लस सी, वही तो देखिए यहाँ से A plus B plus C equal to 180, तो यहाँ से देखिए ए की वैल्यू क्या आई 180 में से बी प्लस सी आपने माइनस कर दिया, तो ए की जगह आपने क्या लिखा 180 माइनस बी प्लस सी, into में क्या है साइन बी माइनस सी। अब देखिए के इंटू में साइन 180 माइनस थीटा किसके इक्वल होता है, साइन थीटा के, यानी कि बी प्लस सी हो गया, और इंटू में साइन बी माइनस सी। अब यहाँ देखिए के इंटू में sine B plus C into sine B minus C, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ sine square B minus sine square C, ये प्रीवियस एक्सरसाइजेस है। अब फर्स्ट टर्म को आप ये लिख सकते हो, तो यहाँ से देखिए लेफ्ट हैंड साइड लेके चलते हैं। लेफ्ट हैंड साइड से फर्स्ट टर्म की वैल्यू क्या है, के इंटू में sine square B minus sine square C, इस तरीके से, प्लस। अब इसी तरीके से आप सेकंड टर्म को भी क्या लिख सकते हो, सिमिलरली सेकंड टर्म। अब जो सेकंड टर्म को मैं क्या लिख सकता हूँ, बी यानी कि के इंटू में यहाँ वैल्यू आएगी sine square C minus sine square A. देखो ऐसा लिखा जा सकता है कि नहीं, यही लिखा था ए इंटू में साइन बी माइनस सी को sine square B minus C. अब सिमिलरली जो थर्ड टर्म है, थर्ड टर्म को भी मैं क्या लिख सकता हूँ, के इंटू में sine square A minus sine square B, यानी कि जैसे हमने फर्स्ट को सोल्व किया आप सेकंड और थर्ड को भी सोल्व कर दें। तो सेकंड की जगह हम क्या लिखेंगे, के इंटू में sine square C minus sine square A plus third की जगह के इंटू में sine square A minus sine square B. अब देखिए तीनों टर्म्स में से के आपको कॉमन दिखाई दे रहा है, तो के तो आया कॉमन, यहाँ से वैल्यू बची sine square B minus sine square C, यहाँ से plus sine square C minus sine square A, आगे से वैल्यू आई प्लस साइन स्क्वायर ए और माइनस साइन स्क्वायर बी। तो यहाँ से देखिए साइन स्क्वायर बी से sine square B cancel, positive negative है, सी से सी कैंसिल, ए से ए कैंसिल, ब्रैकेट के अंदर क्या बच गया जीरो, और जीरो इंटू के क्या हो गया जीरो। यही क्या थी हमारी राइट हैंड साइड, इनकी राइट हैंड साइड में आपने यही प्रूव करना था ना। तो मेन है कि आपने फर्स्ट टर्म को कैसे सोल्व किया, ऐसे ही आप सेकंड और थर्ड को सोल्व करोगे, बाद में इनकी वैल्यू पुट कर दो। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, सेवन में कुछ भी नहीं है, जैसे सिक्स हमने सोल्व किया था वैसे ही सेवन थे भी। तो यहाँ से देखिए लेफ्ट हैंड साइड लेके चलते हैं, हमें प्रूव करना है A square upon sine A into में sine B minus C plus B square upon sine B into में sine C minus A plus C square into upon sine C minus C into में साइन ए माइनस बी की वैल्यू क्या होगी जीरो। तो लेफ्ट हैंड साइड में फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म को सोल्व करते हैं जैसे सिक्स्थ क्वेश्चन में सोल्व किया था। फर्स्ट टर्म क्या है, A square upon sine A into में साइन बी माइनस सी है, ये इस तरीके से। तो ए की वैल्यू क्या होती है, K sine A by sine formula, तो ए का स्क्वायर करोगे तो ये हो गया K square sine square A, divide में क्या है साइन ए और इंटू में साइन बी माइनस सी है। तो देखिए एक पावर तो यहाँ से कैंसिल हुई, वैल्यू क्या बची K square sine A into sine B minus C. अब देखिए यहाँ से है K square equal to A की जगह आप क्या लिख सकते हो साइन यानी कि 180 degree minus B plus C, ये हम लिख सकते हैं ए की जगह। वहाँ से देखिए A plus C, A A plus B plus C equal to one eighty, तो ए की वैल्यू क्या आई 180 minus B plus C into में क्या हो गया साइन बी माइनस सी। तो यहाँ से देखिए K square sine 180 minus theta sine theta यानी कि बी प्लस सी और ये है साइन बी माइनस सी।
तो यहाँ से देखिए वैल्यू आई के स्क्वेयर इंटू में साइन बी प्लस सी और साइन बी माइनस सी किसके इक्वल होगा, sine square B minus sine square C के। ये भी हम प्रीवियस क्लासेस में पढ़ चुके हैं, बार बार आपको बताया जा रहा है। अब सिमिलरली यहाँ से देखिए, सिमिलरली लिख के जो सेकंड टर्म है, सेकंड टर्म को भी आप क्या लिखेंगे, के स्क्वेयर। अब देखिए बी माइनस सी था तो B square minus C square आया, तो यहाँ से sine square C minus sine square A. जो थर्ड टर्म है, थर्ड टर्म उसको आप क्या लिखेंगे, सिमिलरली के स्क्वेयर इंटू में sine square A minus sine square B. इस तरीके से प्यारे बच्चों बस आपने फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों को ऐड कर देना है। तो फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों में के स्क्वेयर क्या आ रहा है, कॉमन, तो यहाँ से लेफ्ट हैंड साइड हम सोल्व कर रहे हैं, के स्क्वेयर आया कॉमन, यहाँ से वैल्यू क्या आई, sine square B minus sine square C, second से plus sine square C minus sine square A, third से प्लस साइन स्क्वेयर ए और minus sine square B equal to हमने क्या प्रूव करना है, जीरो। तो ये तो जीरो ही वैसे ही हो गया, अब लेफ्ट हैंड साइड ले रहे हैं तो इक्वल टू जीरो नहीं लिख सकते, यानी कि sine square B sine square B cancel, C से सी कैंसिल, ए से ए कैंसिल, पॉजिटिव नेगेटिव है तो ब्रैकेट के अंदर जीरो, जीरो की के स्क्वेयर के साथ मल्टीप्लाई होगी तो ये क्या हो जाएगा जीरो, और यही हमारी क्या थी राइट हैंड साइड। यानी कि जो सिक्स्थ और सेवन्थ है वो बिल्कुल एक जैसे क्वेश्चन हैं, उनमें कुछ भी चेंज नहीं है, बस आप फर्स्ट टर्म को सोल्व कर दीजिए, सिमिलरली आप सेकंड थर्ड को सोल्व कीजिए और वैल्यू पुट कर दीजिए तो इक्वल टू क्या आ जाएगा जीरो। तो प्यारे बच्चों आज की क्लास में बिल्कुल सिंपल से एक क्वेश्चन किए, अगर जिसको कंसेप्ट अच्छी तरीके से आते हैं 3.11 के, यानी कि sine formula आना चाहिए और cosine formula आना चाहिए, तो उन्हीं के हेल्प से हमने फर्स्ट सेवन क्वेश्चन किए हैं। उसके बाद जो आगे वाले क्वेश्चन है वो प्रोजेक्शन पे भी है, projection formula से रिलेटेड भी हैं, और एक और टेंजेंट से रिलेटेड फार्मूला आया था, napier analogy थी जिसमें, उससे रिलेटेड भी है। तो आज हमने question number one to seven solve किए। तो नेक्स्ट वीडियो आने तक तो आगे वाले क्वेश्चन भी आप ट्राई करके देखें, इसके एग्जाम्पल पढ़ें, और अगर आपको बेसिक क्लियर ना हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके पहले बेसिक की वीडियो देखें कि sine formula कहाँ से आया, cosine formula कहाँ से आया, जिनका हम यूज़ कर रहे हैं। और ये वाली चीज़ें तो आप टेंथ क्लास से पढ़ रहे हैं, इनको आप ध्यान रखें। तो आज की वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, देखते रहिए Defacto classes.